हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके Airforce group C के रिजल्ट को लेकर। काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पे अपनी अपनी पोस्ट को लेकर यहाँ पे कंफ्यूज हैं, क्योंकि अधिकतर जो कैंडिडेट हैं जिनको इस प्रकार का मेल जो यहाँ पे आ चुका है, लेकिन काफ़ी सारे कैंडिडेट के कमेंट हैं, सर हमारा रिजल्ट नहीं आया है। तो कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको दी जाएगी। लिस्ट के वगैरह में भी हम दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट जानकारी यहाँ पे बात करेंगे। तो जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों Airforce group C की हर अपडेट इंडिया से सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे निकल के आती है और आपको अपडेट करते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको मैं एक बार टेलीग्राम के बारे में भी बता देता हूँ जो नहीं जुड़। दोस्तों जो भी आपका अपडेटेड यहाँ पे नोटिस यहाँ पे आता है, देखिए एसएससी जीडी की जो वैकेंसी थी उसको स्टेट वाइज वैकेंसी आई है, उसका नोटिस यहाँ पे आपको फॉरवर्ड कर दिया गया है। और जितनी भी आपके एग्जाम रिजल्ट के रिगार्डिंग लिस्ट जारी की जा रही है वो भी आपको टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दी जा रही है। और यहाँ पे दोस्तों आपका डाउट ग्रुप बना हुआ है, आपस में डिस्कस कर सकते हैं। काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर जुड़े हुए हैं, जिससे अपना एग्जाम सेंटर वगैरह आप जो यहाँ पे स्किल वगैरह जो भी आपकी अरेंजमेंट है वो आप कर सकते हैं। टिकट वगैरह के साथ एक साथ करवा सकते हैं, कुछ हेल्प आपको यहाँ पे मिल सकती है, तो आप यहाँ पे आकर जुड़ जाइएगा। तो दोस्तों ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर सभी कैंडिडेट यहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा और दोस्तों यहाँ पे टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। चलिए नाउ दोस्तों, चाहे वो एमटीएस के कैंडिडेट हो, चाहे वो एलडीसी के कैंडिडेट हो, यहाँ पे जामनगर की जो है यहाँ पे दोस्तों आपका इस प्रकार का एक मेल आपको द्वारा जो कि दोस्तों यहाँ पे भेजा जा रहा है। इसकी लिस्ट जो आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, कैसे कर पाएंगे, सारी चीज़ें दोस्तों जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और देखिए इनका जो एग्ज़ाम है यहाँ पे दोस्तों, जो आपका स्किल और जो यहाँ पे पीएफटी कंडक्ट होना है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, और दोस्तों आपका जो है यहाँ पे PHYSICAL TEST और जो स्किल है ये 28 अगस्त को यहाँ पे कंडक्ट करवाया जा रहा है जामनगर स्टेशन के द्वारा। तो यहाँ पे आपको बुलाया गया है जामनगर स्टेशन में, चाहे वो एलडीसी के कैंडिडेट हो, चाहे वो एमटीएस के कैंडिडेट हो, चाहे वो दोस्तों स्टोर कीपर के हो, सभी का यहाँ पे दोस्तों जारी कर दिया गया है। यहाँ पे किसी को मेल यहाँ पे सेंड की जा रही है, किसी को कॉल किया जा रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं से इन्फॉर्मेशन दोस्तों यहाँ पे आ रही है। ये दो दिन पहले की मेल है, लेकिन यहाँ पे सवाल होगा सर मेरा एग्जाम तेईस का हुआ था, मेरा पच्चीस का हुआ था, मेरा चौबीस का हुआ था, तो यहाँ पे उनतीस को हुआ था। इस प्रकार से आपके एग्जाम दोस्तों यहाँ पे कंडक्ट करवाए गए थे। लेकिन यहाँ पे मैं जितना भी सुन रहा हूँ और आपको मैं एक बार दिखा भी देता हूँ किस प्रकार की चीज़ें हैं।
दोस्तों यहाँ पे सभी कैंडिडेट जिनके भी यहाँ पे मैं आपको नाम शो कर रहा हूँ, जो कि ये नाम आप देख रहे हैं, जिनकी भी ये ईमेल आईडी है, तो एक बार कमेंट बॉक्स में ये बताना कि आपका एग्ज़ाम कब था। और यहाँ पे दोस्तों ये जो मैं एक कैंडिडेट ने मुझे 27 जुलाई के कैंडिडेट थे जिन्होंने भाई ने यहाँ पे हमें सेंड किया, सॉरी 25 जुलाई के कैंडिडेट थे जिन्होंने हमें ये जो सेंड किया है। तो आप दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो इतने सारे नेम यहाँ पे है, कल ये मैसेज आया था और इसमें आपका क्या नाम है जो जामनगर वाले बच्चे हैं, तो एक बार इसको ज़रूर देख लीजिएगा भाई। और अब नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों आपके एमटीएस वाले कैंडिडेट का की, तो एमटीएस वाले कैंडिडेट के पास भी ऐसा मेल आ चुका है, प्रूफ देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे ये भाई दे सकते हैं सर कोलेटर जो यहाँ पे 28 अगस्त को फेज टू हमारा कंडक्ट होना है और ये लिस्ट दोस्तों इनके द्वारा भेजी गई थी। टोटल 11 पोस्ट थी, 30 बच्चों को यहाँ पे बुलाया गया था और इनका एग्ज़ाम वगैरह भी पूछा था मैंने कि कब इनका एग्ज़ाम हुआ था। तो इनका एग्ज़ाम दोस्तों देखिएगा 25 जुलाई को इनका एग्ज़ाम हुआ था एमटीएस जामनगर का। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे ये सारी लिस्ट आप देख रहे हैं और ये आप देख पा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि 500 प्लस कैंडिडेट थे, 25 को टू शिफ्ट थी, लेकिन मेरे भाई यहाँ पे ये एमटीएस के कैंडिडेट हैं। अब आपका सवाल होगा सर मेरा तो एग्ज़ाम इस डेट को नहीं हुआ था, लेकिन मैं यहाँ पे को उनतीस वाला भी बच्चा दिखाता हूँ जिनका भी यही मैं hello sir good morning, air force का एग्ज़ाम के यहाँ पे मेरा क्लियर हो गया है, अभी मुझे यहाँ पे SKILL के लिए यहाँ पे कोई सॉल्यूशन दीजिए। तो देखिए उनतीस जुलाई को इनका जामनगर में एमटीएस का एग्ज़ाम था, मेल सेंड कर दिया गया है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार का ही मेल सभी को सेंड किया जा रहा है। और एक चीज़ आप अगर कॉमन देख रहे हैं, जिन कैंडिडेट के पास हो सकता है मेल या फ़ोन नहीं आया है तो आपको भाई 28 अगस्त के लिए ही रेडी रहना है। और आपका कट ऑफ के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि कितना कट ऑफ जो जामनगर में लगभग जो रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे इनका नाम गौतम है और ये देखिए इस प्रकार से सभी के यहाँ पे दोस्तों आ रखे हैं आपके मेल। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहाँ पे लिस्ट जो, क्योंकि आप यहाँ पे आप थोड़ी सी यहाँ पे मैं हेल्प चाहूँगा, जो भी कैंडिडेट जामनगर का यहाँ पे पास में लगता है तो भाई आप लिस्ट लाकर हमें ज़रूर सेंड करना। आपको नंबर मैं बता देता हूँ क्योंकि यहाँ पे दोस्तों लिस्ट जो अभी तक नहीं आई है मेरे पास, क्योंकि बहुत जो यहाँ पे कैंडिडेट जुड़े हुए हैं फिर भी लिस्ट नहीं आई है, क्या कारण है पता नहीं। देखिए ये जो नंबर है ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे आप लिस्ट को सेंड कर सकते हैं जामनगर की, और वहाँ पे बाहर जो लिस्ट लगाई जा रही है तो आप लिस्ट जाकर देख लेना भाई, और ताकि यार हर कैंडिडेट की हेल्प हो सके और सभी का आप मुझे जो फोटो यहाँ पे सेंड कर देना मेरे भाई।
और देखिए जिनका भी Result अब नहीं आया है और जिनके भाई कट ऑफ के बारे में बात करें, मैं सभी कैंडिडेट से बात भी कर चुका हूं, कट ऑफ कितना गया है। देखिए टोटल 40 नंबर का जो आपका एग्जाम था उसमें दोस्तों 38 प्लस वाले और 38 वालों का यहाँ पे दोस्तों नाम आ रहा है। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रखिए कि आपकी कट ऑफ कितनी जा रही है और आपने नंबर ऑफ अटेम्प्ट कितने किए थे। मैंने तो आपको हालांकि बोला था कि सभी का नंबर ऑफ अटेम्प्ट जो अधिकतम होने चाहिए। तो दोस्तों आपकी लिस्ट जो मुझे नहीं मिल रही है, लेकिन लिस्ट जैसे ही आएगी टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा और टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। अगर मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, वहां पर जाकर फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइज यही आपको अपडेट करना था। उम्मीद करते हैं कि आपको अपडेट पसंद आया है और आपको इसी प्रकार मेरी हेल्प आपको मैं करता रहूँगा, लेकिन थोड़ा सा हेल्प आप भी कर दीजिए। लिस्ट वगैरह दोस्तों जो भी पास में कैंडिडेट है आप जो जाकर वहाँ से लिस्ट को फ़ोटो खींचकर ला ले आइए, ताकि हर कैंडिडेट को पता चल सके कि यार क्या जो चीज़ें यहाँ पे हो रही है। कई कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको कॉल अभी नहीं आए हैं, 29 के हैं और इनका अटैम्प्ट भी अच्छे हैं कि अड़तीस प्लस अटैम्प्ट है फिर भी नहीं आ रहा है। तो ये सारी सिचुएशन दोस्तों आपकी हो सकती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।